हम तो यहां तक कहेंगे अगर मेरी बहनों से मेरे भाईयों से निवेदन है जिसका बच्चा मंद बुद्धी हो माइंड ने काम कम कर रहा हो बुद्धी से कमजोर हो चित्यवर्ती से कमजोर हो या शरीर से कमजोर हो जिसका बच्चा बुद्धी से कमजोर हो कभी अगर मुका मिल जाए तो गाय का जो दूद होता है वो दूद का दही बना कर प्रदा सा दही का निर्मान करकर कहीं एकांत का शिविलिंग अगर आपको कहीं दिख जाए एकांत अकेला वेठा है मेरा देव दिद्यमा काई स्राइब तो एकांतिशर महादेव पर पांच प्र पहले समर्पित करेंं फिर जो दही आप बना लेकर गए हैं वो एकांतिश्वर महादेव को समर्पित करें उस बेलपत्र को उड़भी को बापिस शिविलिंग पे से उठाकर डबे में या कटोरी में लेकर आएं शिविलिंग का अच्छे सिस्नान करा कर चंदन पूजन करकर दही लेकर आजाएं और जो दही लेकर आयो जो बुद्धी से कमजोर वेक्ती है अगर बन सके प्रदोष के दिन कर लोगे तो ज्यादा लाब दाय या बारो महिन हर महीने शिवरात्री आते हैं कोई सी भी शिवरात्री पर करोगे तो ज्यादा लाब दायो को वो चड़ा हुआ दही बच्चे को सुबाह दो फर्शाम थोड़ा-थोड़ा सा कि पहले जो बेल से लाए हो वह वह बेलपत्री। उस को चुरा करकर खाते वधक बन जाए, तो देदो कहनों को नहीं बने, तो उस बैलपत्रि का चूरा करकर उसको पीश कई, गोली बना प्रबल होता चाह रहा है अब वो दीरे दीरे उसके मुझे अगर राल तपक रही है पलंग पर पड़ा रहता है और मंद बुद्धी टाइप का है तो उसमें अंतर आना प्रारम है थल मिलता जरूर है